नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि एसएससी की तरफ से जीडी की बम्पर भर्ती आ चुकी है। जी हां दोस्तों, आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी द्वारा पच्चीस हजार से अधिक पदों पर जीडी कांस्टेबल की बम्पर भर्ती का फाइनली ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी देंगे, वीडियो का अंत तक जरूर देखेगा और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों अगर आप केवल दसवीं कक्षा पास हैं, दसवीं क्लास पास है, तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं एसएससी जीडी की इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। और कुल पदों की संख्या आप देख सकते हैं पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पदों पर यह बड़ी भर्ती का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दसवीं के अलावा अगर आप बारहवीं क्लास पास भी हैं या फिर अगर आप स्नातक पास भी हैं तब भी आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आपको सैलरी जो मिलेगी काफी बड़ी सैलरी मिलेगी, लगभग आपको सत्तर हजार रुपए तक प्रति माह आपको सैलरी मिलेगी। और दोस्तों एसएससी जीडी की इस भर्ती के लिए सभी पूरे भारत के अभ्यर्थी, महिला और पुरुष, लड़के और लड़कियां, सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो सभी के लिए एक बहुत ही बड़ा सुनहरा अवसर है, आवेदन जरूर कीजिएगा। अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट पास हैं, अगर आप बेरोजगार हैं दोस्तों, तो आप इस साल दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी पा सकते हैं। तो अधिक जानकारी और आवेदन करने के लिए चलिए आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो हमारी वेबसाइट पर आने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे दोस्तों आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। उससे पहले आपको दिखा देते हैं, ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि जारी हो चुका है एसएससी जीडी का। जी हां दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की तरफ से जीडी कांस्टेबल की बम्पर भर्ती आ चुकी है। कुल पदों की संख्या आप देख सकते हैं पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पद यहां पर जारी कर दिए गए हैं, जिनके लिए आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना है। पूरे भारत के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं एसएससी जीडी की इस भर्ती के लिए, लड़के और लड़कियां। वहीं सैलरी आपको मिलेगी इक्कीस हजार सात सौ से लगभग सत्तर हजार रुपए प्रति माह। जॉब लोकेशन जो है पूरे भारत की रहेगी। वहीं उम्र सीमा जो है यहां पर कम से कम अठारह वर्ष है और अधिकतम जो है तेईस साल है। आयु सीमा में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं दोस्तों यहां पर योग्यता जो है कम से कम दसवीं पास होना अनिवार्य है। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। दसवीं के अलावा अगर आप बारहवीं या ग्रेजुएट पास भी हैं तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं इंपॉर्टेंट डेट्स में आप देख सकते हैं आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो आवेदन जो है सत्रह जुलाई से लेकर के इकतीस अगस्त तक चलेंगे। तो आवेदन करने का लिंक ये रहा नोटिफिकेशन के साथ में। दोस्तों ये रहा नोटिफिकेशन, यहां पर आप देख सकते हैं पूरी भर्ती की जानकारी दी गई है। यहां पर आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी है, सीआईएसएफ में कितनी है, बीएसएफ में कितनी है, सीआरपीएफ में कितनी है, एसएसबी में कितनी है, मतलब आप देख सकते हैं कितनी कितनी वैकेंसी है यहां पर। तो यहां पर अब आपको बता दें अप्लाई कैसे करना है। ये रहा अप्लाई करने का लिंक, यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पोर्टल आ जाएगा। आपको यहां पर न्यू यूजर पर क्लिक करना है। न्यू यूजर पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने रजिस्ट्रेशन का फॉर्म आ जाएगा। इसको आपको भर लेना है, आपकी आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लेना है।
उसके बाद आपको फॉर्म सबमिट करना होगा, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देनी होगी। क्वालिफिकेशन क्या है, आपका नाम क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, आधार कार्ड नंबर क्या है, सारी जानकारी आपको फिल करनी है, फॉर्म को सबमिट करना होगा। अधिक जानकारी के लिए सूचना को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।